इधर रायपुर में कांग्रेस पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की पहली बैठक आज सुबह 11 बजे राजीव भवन में होगी। बैठक में PL Punia, सीएम Bhupesh Baghel भी शामिल रहेंगे। पीसीसी चीफ मोहन मरकाम भी बैठक में मौजूद रहेंगे। मिशन 2023 की रणनीति पर यहां पर चर्चा की जाएगी। सीधे रुख कर लेते हैं, हमारे साथी यहाँ पर स्वप्निल जुड़ रहे हैं। स्वप्निल, क्या कुछ खास होने वाला है इस बैठक में? मोहन मरकाम की बैठक होने वाली है, मुख्यमंत्री भी शामिल रहेंगे, क्या कुछ विशेष निर्णय लिए जा सकते हैं?
आज देखिए, छत्तीसगढ़ में पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी जो कांग्रेस ने गठित की थी उसकी आज पहली बैठक है और इस बैठक में जो आगामी चुनाव है, विधानसभा चुनाव है, उसके मद्देनज़र ये बैठक काफ़ी अहम मानी जा रही है और इसमें कौन-कौन से मुद्दे जो है चुनाव में शामिल किए जाएंगे उसको लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। मैं बताना चाहूँगा, उदयपुर जब कांग्रेस का संकल्प शिविर हुआ था उसमें यह फैसला लिया गया था कि हर पीसीसी की एक पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी बनाई जाएगी और छत्तीसगढ़ में भी जब ये कमेटी बनाई गई तो इसमें 10 से ज़्यादा सदस्य शामिल किए गए थे। इसमें CM Bhupesh Baghel, PL Punia, PCC अध्यक्ष मोहन मरकाम, मंत्री टीएस सिंहदेव, मंत्री ताम्रध्वज साहू, ऐसे 10 सदस्य इस कमेटी में है और ये आज कमेटी की पहली बैठक है और इस बैठक में जो राजनीतिक मामलों की जो समिति होती है वो ये तय करती है कि जो आने वाले चुनाव है उसमें कौन-कौन से मुद्दे शामिल किए जाएंगे, जो वर्तमान राजनीतिक हालात हैं उस पर चर्चा की जाएगी। इसके साथ ही जो विपक्ष जिन मुद्दों को उठा रहा है उसको किस तरह से करारा जवाब दिया जाए, इन सभी मसलों पर आज की बैठक में जो है चर्चा की जाएगी, रणनीति तैयार की जाएगी। खासतौर पर आने वाले जो चुनाव है, अब चुनाव को एक साल का वक्त रह गया, ऐसे में ये जो बैठक है काफी अहम है और इसमें ये विशेष तौर पर ये रणनीति तैयार की जाएगी कि जो चुनाव है उसमें कौन-कौन से मुद्दे रहेंगे, कौन-कौन से एजेंडे रहेंगे। जी।
जी स्वप्निल, बने रहिएगा हमारे साथ। आपको बता दें, रायपुर से आप खबर देख रहे थे जहां पर कांग्रेस की आज अहम बैठक होने वाली है, जहां पर 2023 के मिशन को लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। बात कर लेते हैं जहां कांग्रेस का मिशन 2023 आज से PL Punia का बस्तर दौरा है। दोपहर साढ़े बारह बजे भानुप्रतापपुर के लिए होंगे रवाना। दिवंगत विधानसभा उपाध्यक्ष मनोज मंडावी की श्रद्धांजलि सभा में भी होंगे शामिल। भानुप्रताप से जगदलपुर जाएंगे PL Punia. जगदलपुर में कांग्रेस नेताओं के साथ करेंगे बैठक। कांग्रेस पदाधिकारियों और वरिष्ठ नेताओं के साथ भी करेंगे बैठक। आपको बता दें, PL Punia का छत्तीसगढ़ दौरा है, जहां पर वो आज कई सारी बैठक करने वाले हैं, श्रद्धांजलि समारोह में भी शामिल होने वाले हैं। हमारे साथ हमारे साथी स्वप्निल जुड़े हुए हैं। स्वप्निल, क्या कुछ अपडेट है PL Punia के लेकर? आज उनकी कई सारी कार्यक्रम तय किए गए हैं, क्या कुछ अपडेट है?
जी देखिए, बिल्कुल कांग्रेस का मिशन बस्तर जो है कहीं ना कहीं यहाँ से शुरू हो जाएगा। हालांकि दीपावली के पहले PL Punia जो प्रदेश प्रभारी कांग्रेस के, उनका बस्तर दौरा प्रस्तावित था, लेकिन किसी कारणवश ये दौरा टाला गया था और अब दीपावली के बाद एक बार फिर उनका दौरा जो है वो होने वाला है और इसके लिए प्रदेश प्रभारी PL Punia कल ही रायपुर पहुंच चुके हैं। और आज जब कांग्रेस की जो कांग्रेस पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की बैठक होगी सुबह ग्यारह बजे, उसके बाद बारह बजे के करीब जो है PL Punia सबसे पहले भानु प्रतापपुर जाएंगे, जहां पर जो दिवंगत विधायक हैं मनोज मंडावी, उनके श्रद्धांजलि कार्यक्रम में शामिल होंगे और इसके बाद सीधे PL Punia जगदलपुर के लिए रवाना होंगे। और जगदलपुर में आज शाम जो प्रदेश जो बस्तर के जो कांग्रेस के पदाधिकारी हैं, कार्यकर्ता हैं, उनकी बैठक लेकर उनको रिचार्ज करेंगे और आने वाले जो चुनाव हैं उसको लेकर जो टिप्स उनको कहीं ना कहीं देते हुए नजर आएंगे। इसके बाद कल PL Punia दंतेवाड़ा जाएंगे। दंतेवाड़ा में भी जो है स्थानीय जो कार्यकर्ता हैं उनकी बैठक ली जाएगी और कहीं ना कहीं जो मिशन बस्तर कांग्रेस का है वो शुरू हो गया है उनके इस दौरे से। और पिछले चुनाव की बात की जाए तो बस्तर में बारह में से ग्यारह सीट जीतने में कांग्रेस कामयाब रही थी, तो इस चुनाव जो होने वाले हैं उसमें भी ये जो है पूरी बारह की बारह विधानसभा सीट कांग्रेस जीते, इसको लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। तो PL Punia का जो दौरा है वो काफी अहम माना जा रहा है। जी।
जी स्वप्निल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए। आपको बता दें PL Punia का आज बस्तर दौरा है, जहां पर वो कई कुछ कार्यक्रम में शामिल होने वाले हैं। पदाधिकारियों और अधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। मिशन 2023 को लेकर रणनीति तैयार की जा रही है, जिसके लिए बस्तर दौरा काफी महत्वपूर्ण भी माना जा रहा है। जगदलपुर में कांग्रेस नेताओं के साथ अहम बैठक करने वाले हैं। जी।